बुईया के गोठ संगी गोठ नवा तक नीक ग्यान के विसे सग्यले समाधान के तस मचली मुर्गी पालन के उन्नत खेती गीत गान के स्वस्थ सुखी कुस हाल छतिस गड़के के साथ रसता है बुईया के गोठ संगी बुईया के गोठ संगी बुईया के गोठ संगी कारिकरम देखे यह जम्मु दर्शक मला राम राम वैसे तो हम चतिस गड़ा धान के कटोरा कही थन फिर बहुत बड़े रगबा में यहां सागभाजी की खेती हो थे और आजकल हमर किसान भाईमन फल के भी बहुत खेती कर रहे थे बहुत मनहा केला लगा थे, पपिता लगा थे, बोईर है या अनार है, सीता फल है, एक रुब किसान भाईमन खेती कर रहे थे तो हमर आज की चर्चक की विशय घलो की है फल की खेती और जानकरी देखा थे हमर भी चाहे है डॉक्टर घंसयाम साहू, विज्ञानिक इंद्रा गांधी क्रिष्टी विश्वे दल्य रायपूर तो राम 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 रक्सा है, बहुत बहुत स्वागत है हमर कारिक्रम में तो जसन के आज की विशय है, फल की खेती तो हम सबले पहले तो आपसे ही जानना चाहाब हो कि छथ्टिसगड में कोन-कोन से फल के खेती के संभावना है हमर छथ्टिसगड प्रदेश में तीनों प्रकार के ग्रिश्री जलवायू पाय जाते है चाहे वो अंबिकापूर के छेतर हो, चाहे चत्तिजगड के मैदानी छेतर हो, चाहे बस्तर के बठार हो बात आते कि जैसे अंबिकापूर के छेतर में चुकि ठंड बहुत अधिक पड़ते तो जतका ठंड प्रदेस के फल है चाहे वो सेफल हो चाहे वो नासपाती के पौधा हो चाहे वो प्लम आलुचा जो कतन और आलुभुखारा जो कतन और एकर साथ साथ लीची बहुत अच्छा हमर अंबिकापूर के सरगुजा छेतर में पूरा चाहे वो सरगुजा अंबिकापूर के बाद हो चाहे कोरिया के बाद हो चाहे बलरामपूर के बाद हो और एकर साथ साथ कठल की खेती बहुत अच्छा हमर ये उतरी छेतर है यह में बहुत असानी से हो थे बात आथे कि मध्य शत्तिस गड़ के जो बात करतें ते में बहुत अधिक मातरा में केला की खेती, पपीता की खेती, आम की खेती, अमरूत की खेती और वो इसने ही नीबू और अनार की खेती बहुत बढ़िया किसान भाईमन करते और जैसे जैसे भाठा जमिन देख थे किसान भाईमन तो वहाँ पे आवला और बेर की खेती बहुत अधिक मातरा में हमरे चत्तिजगर प्रदेश के पूरा पहाड़ी और मैदानी खेतर में ये सब फसल लगिसान भाईमन लगाए है और लगाद भी है बात आते बस्तर के जो पठारी जेव खेतर है वह में बहुत अधिक मातरा में नारियल की खेती बहुत बढ़िया होते एकर साथ साथ काजू की खेती और साथ में सलफी जोला हमन सोमरस कतन वोकर खेती चुकि फल में आते होगा और साथ में काफी की खेती के संभावना हमार बस्तर संभाग में बहुत बढ़िया है एकर बावजुद जो पहाड़ी छेतर बस्तर के है जे में हमन कथन दंतेवाड़ा के जो छेतर है वीजापूर के जो छेतर है वहाँ पर शीता फल की खेती भी किसान भाईमन करा थे और एकर अलावा जो महत्वपूर्ण जैसे औ और माइनर फारेस प्रोड चार चिरुण जी जो वाता थे वोकर भी वन संपदा के माध्यम से और खेतों में भी किसान भाईमन बहुत अच्छा मुहाला भी हमन फल वांतन तो मुहां की खेती भी अब विस्तार होना वैसाइक खेती विस्तार से चालू होगा थे तो ये तर है ठंड में ही होते तो अंबिकापूर के खेतर में तो साल फल लगा सकता है लेकिन पहाड़ी बस्तर वाली खेतर और मद्धिव चत्तिजगर के जो शेतर है ओमें इस्टा बेरिला अक्टूबर से फरवरी के बीच किसान भाईमन लगाना चाहिए तो ये तरीके से सब वो प्रकार के फल हमर प्रदेश के तीनों जलवाई उशेतर में लगाया जा सकते हैं तो ये तो आप बहुत अच्छा जान कर दे हो पर किसान भाई मन कौन से किस्म लगाएं का और पौधा भी कहां मिली और कट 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 दूरी में लगाना चाहिए एकर बारे में बत पौध से बड़े पौध की और जानना चाहूं किसान भाई ये ध्यान रखना जैसे केला की पौध आप मन लगावत हो तो डेडड़ मीटर की दूरी में मतलब पांच पिट की दूरी में पौध से पौध और कतार से कतार की दूरी किसान भाई मला लगाना चाहिए जब G9 जो किस्म है, G9 टीसू कल्चर जो केला है, वो हमर च्छतिसगर प्रदेश के लिए बहुत ही उप्युकत है, पपिता के जब बात करता हैं, तो पूसा नन्ना जो किस्म है, ज़से आप में देखा थो कि पूसा नन्ना पपिता के पौद है, तो ऐसी पौध जेकर उम्र 45 से 50 दिन के हो जाए एसन पौधला किसान भाई मनूञा लगाना चीये तो पपिता के जो किस्म की बात करन तो अमे पपिता में जो रेड लेडी किस्म हैं पूसा नन्ना किस्म हैं पूसा ड्वार्फ किस्म हैं वो बहुत अच्छ है किसान भाई हो आप मनला ये बताना चाहूं कि केला के ये तरीकिक जो शकर या टीशू कल्चर जो बनाना है ये बनाना अगर किसान भाई मन्हाट डेडड़ मिटर की दूरी में लगा थे तो एक सांत उत्पादन प्राप्त हो थे और किसान भाई मनला अच्छा एकर आय मिलते जी नाइन जो किसम हमर प्रदेस के लिए एकर बटेस्टेड है केला कच्चा सब्जी गूरूप में खा सकत हैं चिप्स बना के खा सकत हैं और एकर बाद पके केला में भी एकर स्वाद बहुत उच्छा है तो तीनों प्रकार से ये केला के किसम लोग योग करे जासे देकर वजए से ये केला हमर परदेश में बहुत पारवाप्लार है तो केला और पबीता के किस्मा बतायों किसान भाईयों आम हमर mixing परदेश में बहुत अधिक मात्रा में हुथे है अब आमके खेती में जब बात आते किस्मा क्यों और फसल दूरी के तो आम में जो आमरपाली है मलिका है दशरी है अलफान जो है और बैगन फली एकर खेती हमर चत्तिजगर प्रदेश में बहुत ही अच्छा करे जाते हैं साथ में जो किसान भाहिमन लगे ही ते इही किस्म मुला ध्यान रखे और हमर इंद्रा गांधी कृश्विश्विश् इकर भी खेती किसान भाहिमन बहुत असानी से कर सकते हैं आम में जब फसल दूरी की बात आते तो किसान भाहिमन ये सुनिश्चित करे कि का आम फसल के बीच में अंतरवर्ती फसल भी लेना है किसान भाहिमन लगे शुरुआत में पौधा छोटे रही थे जगा खाली रही बिल्कुल तो ये किसान भाहिमन लगा है कि ये जैसे आम के ग्राप्टिंग करे हुए पौधा रहे ये एकर उम्रत छे मेहना के आसपास है ये पौध बिल्कुल तयार है मुखी खेत में लगाए वर तो किसान भाहिमन लगाए मैं यही सलाद हूँ कि हमेशा जब आम के पौधा हो और फसल दूरी लव इसे सुरुप से किसान भाहिमन ध्यान रखे कि जब आम के बड़े पेड़े लगाए मतलब मली का किस्म लगा थे बैगन फली लगा थे तो कतार से कतार की दूरी छे मिटर रखे लेकिन जब आमरपाली किस्म लगा थे किसान भाहिमन हा चाह तीन मीटर रख सकते। और उन्हें में जिया दार गताना चाही है। किसान भाई मन्ला रखना चाहिए। कि यह हर इस एक्डेन के संगा है। लेकर स्वाध है जे भगोलिक शेत्र में जैसे उत्तर प्रदेश में दश्यरी बहुत अधिक होते वही स्वाध हमर प्रदेश में मिलते हैं तो किसान भाई मुझा जरूरी ये आम के जो किस्मा में बदाया है तेला लगाना चाहिए अमरूद हमर चतिजर प्रदेश के लिए बहुत ही उपयोगी फल है और ये गूटी द्वारा बनाये हुए एक पौधा हरे और ये पौधा मुझे खेत में लगाए के लिए बिलकुल तैयार है तो किसान भाई हो अमरूद के पौध जब लगाओ तो ये धियां रखो किसान भाई हो कि सघन बागवानी में अगर लगात हो तो चार मीटर भाई दो मीटर की दूरी में चार मीटर कतार से कतार की दूरी और पौध से पौध की दूरी दो मीटर रखे है और जब किसान भा बाद आते हैं हमरे प्रदेश के लिए जो उप्यूक्त किस्म है तो ललीद जो किस्म है हमरे क्रिश्विश्विश्विद्याला में हमने अनुशंधान में भी पाया कि ये किस्म सबसे अच्छा है और चुकि नारंगी रंग के एकर गुदा होते तो बड़ा सुन्दर एकर ज और बड़े वाले जो भी है केजी कवावा एलावी किसान भाईमन लगा सकते हैं बात आते हैं कि अमरूद के जब फसल लगाए किसान भाईमन तो विशेश रुप से ये ध्यान रखे कि कटाई सथाई कब करना शीए चुकि अमरूद के पौंद में अगर जनवरी फरवरी म और हैवी प्रूनिंग जलाहमन कथान की बहुत गहराई से कटाई करना शीए वो जुन जुलाई में अगर किसान भाईमन करते तो दो फसल अमरूद के किसान भाईमन है ठंड के सीजन में और गर्मी के सीजन में बहुत अच्छा फसल किसान भाईमन ले सकते हैं तो ये तरी इक दिख्कत यह आथ है कि आम के बौर में फफुन जनित बीमारी जी लहामन पाडरी मिल्डू कतन उलग जथ है मैं ये सला दूओ कि 12 जन्वरी के महिना में किसान जूराइट है या ब्लू कापर के नाम से भी आप cryptocurrency के नाम से भी आते, वोकर आठ हेमेल मात्रा, एक इस्प्रेयर में चुगदा लिटर पानी में घोल के किसान भाई मनला फोलियर इस्प्रेय करना चाए है, मतलब इसे है कि वोकर टहनी में पढ़ना चाए है, प्ती में पढ़ना चाए है, फूल आने वाला हैते में पढ़ना चाए है, औ और एकर बाद जैसे आम के बाव रा थे और फल जड़ थे, तेकर लिए विशेश रूप से ध्यान रखो किसान भाई हो, NAA, नेप्थलीन एस्टिक नाम के जो हर्मोन है, वोकर 20 PPM मात्रा, प्रती लीटर पानी के हिसाब से किसान भाई मला शिड़कना चाहिए, आवश्यक र फलन बहुत अच्छा किसान भाई मनहा ले सकते हैं, तो यह तो अच्छा चन करे दे, यह जदकाभी पौधा के बारे आप बता थो, वो सब पौधा का यहां उपलब्ध है, एकर विजा और धरह, यह बहुत बढ़िया प्रश्न है, चुकि हमर चत्तिसगर प्रदेश में, राज्य बागवानी मिशन के अंतरगत, एक सो च्छानवे ठंसरकारी नरसरी है, तो यह से रायपूर में छोकरा नाला नरसरी है, हमर विश्विद्याला नरसरी है, वो इसने हमर चत्तिसगर प्रदेश में, बिलकुल बाना में, बढ़िया सेंटर अप एक्सलेंस एक नरसर और उचित किस्म ले सकते हैं, एकर अलावा भी किसान भाई मनला लगते हैं, तो CISH, Central Institute of Sub-Tropical Hurticulture, जो रहमान खेड़ा लखनों में हैं, तो वहां से 4-6 किसान इकठा हो जाएं, और वहां से मन पौधा मंगवा सकते हैं, और एक बार इसे हैं न भगवती जी, कि एक बार ओकर बाद जो बीजू जड़ा इस, ते में हमन हां ओकर श्यान लेके, ये पतला स्यान लेके, ये तरीके से पतला स्यान लेके, ये शाखा आथे, ये भी पेंसिल थीकनेस के हो जाएं, ते कर श्यान लेके हमन उही किस्म ला बढ़ा सकते हैं, तो ये तरीके से किसान भाई म खुद पौधा तयार कर सकते और अपन खेत में फल उद्यान के निस्तारन आसानी से किसान वईमन कर सकते। तो सरी आम में की जाम में भी वैसें कर सकते। यह चांम में गुटी, अगर आपके पास लली किस्म है तो बारिष के अवस्था में पैंसिल ठीकनेस की जो साखा है एकर अत्का चवड़ा एकर छिल्कल निकाल देना है उसे छिल्कल निकाल देना है थोड़ा मुटा वाले दे शिलकल निकाल दे शतका मुटाई के, और कर बाद एक भाग मित्टी, एक भाग रेत और एक भाग गोबर के खाद. तीनों मिला के बढ़िया मिश्रन बना लिए सो करवाद उला बान देना है जहां पर अपन छीलका लगाएं तेला बान देना है और बान दे के बाद वो में 25 दिन में जड़ आना प्रारम हो जाती है और 40-45 दिन में ओला नया पहुद के रूप में हमना तयार कर सकते हैं बिल्कुल बिल्कुल इसने निबू में भी कर थे इसने अनार में भी कर थे तो तीनों में गूटी के माध्यम से आप नया पहुदा तयार कर सकते हैं अच्छा, अब पपिता के बाद है, पपिता हम बहुत इसे लगा रहे हैं, एक तो पीला पढ़ना, वो होते बहुत, और दूसरा, हमें कईटन फूल ही हो जाते हैं, तो ओला कैसे धंके करना चाहिए किसान मला इसन हो गे तो, बहुत बढ़ी है भगवती जी, किसान भाई हो याद रखना, यह नरसरी अवस्था में हमन नी पहचान पान, जब अदकबडे पपिता रथे, तो यह नर पहुत आए कि मादा पहुत है, जब बात आ थे फूल के अवस्था में, तो ओ समय पकड़ में आ थे कि यह आप नर पहुत है, यह मादा पहुत है, तो मुला यह किस किसम जैसे रेड लेड़ी है, उसा नन्ना है, और हनीडू है, और कोयम टूर एक है, कोयम टूर दो है, तो यह जो किसम है, जो गाइनोडासियस किसम है, उलाही किसान भाहिम अल्ला लगाना चाहिए, तो में का हो थे नर और मादा फुल एक ही पहुत में रथे, तो 98 प्रति किसान भाई हो पपिदा के पौध में यलो एनमोजेक वाइरस हो थे और एक रिंग स्वाट वाइरस हो थे दोनों विशान उजे नहीं थरे और एकर प्रचार प्रशार या एकर प्रशारन हो थे कीड़ा के माध्यम से जो चूसक कीड़ा है दूसरा पौधा में तो किसान पंद्रा पंद्रा दिन के अंतरा हाल में कर थे तो यलो एन मुझे एक बीमारी से या रिंग स्पार्ट वायरस से किसान भाहिमाना फसला बचा सकते हैं एक अर अलावा उस अस्ता दवा में यह बताता हूँ कि जैसे नीम के तेल हैं नीम के तेल ला एक लीटर पानी में अगर देशी दोई जी बिल्कुल देशी दोई तो यह आप में बहुत अच्छा जानकारी देख हो अग केला में का का समस्या आथ है वो लग कई से रंके निवारन करें जी मैं तो किसान भाहिमान यह बता हूँ कि केला के पौध हर बाड़ी में तो किसान भाहिमान देख थे जब बेपरकार के पौध हमन लगा था है तो प्रारंबी का वस्ता में जैसे केला के पौध लगाएं यह पौध लगाएं यह पौध लजे से रोपन करें वही समय किसान भाहिमान का करें नीम की खली या करंच के खली अच्छा यह में नेमा टोट के समस्या जादा आ थे भगव बगल में गेंदा के पहुंद किसान भढ़ाना न लगाना जी कीशान भाई है तो ये तरीके से अगर के पहुंद लगाते तो केला में नहीं निमाटोट के समझ से नहीं होगा इस्टावेरी है और बिल्कुल कह दिजे ठंड के दिन में हर किसाने लगा सकते हैं तो एक ध्यान रखना किसान भाई हो कि इस्टाबेरी अगर नॉम्बर दिसंबर में लगा थो तो तीन महेना के फसल है और ये तरीके से फूल आप मन देखा थो ऐसे फूल जो आ चुके हैं तो ऐसे पौध में ए से रनर्स निकल थे और वो रनर्स से फिर दूसरे नायपाउत किसान भाई मन तैयार कर ले थे तो ये हमर प्रदेश के लिए कम समय में अधिक उत्पादन देने वाला फसल है और एकर जो किसम के जब बात कर्थन तो केमा रोजा है स्वीट चारली है नाबीला है ये तीन च से ध्यान रखे कि अंभिकापूर के शेत्र में तो साल भल लगा सकते हिस्टाबेरी लेकिन रायपूर के जो मध्य भाग है में किसान भाई मन अक्टूबर से फरवरी के बीच एकर उत्पादन किसान भाई मन ले सकते है तो ये तरीके से किसान भाई मन ला करना चाहिए एक तो यह में किसात का कारगर है अपन फल की खेती में बिलकुल का होते कि जब बड़े-बड़े उद्यान लगा था जाया आम के बगीशा लगा था चाहे केला और पपीता लगा था का होते कि पौंद में जब टपक सिचाई के माध्यम से पानी जाते तो अगल बगल में घास घ के बीच में प्रतिस परदा होते हैं और फसल भी कमजोर हो जाते हैं तो मुला किसान भाहिमन से यही सला है कि पलवार जे रहामन का थन प्लास्टिक पलवार लाजा आए या पैरा के भी उप्योग किसान भाहिमन कर सकते हैं पहुंद शेतर के अकल बगल में पैरा बिशा द पेड़ लगा देन और उकर बाद खरपतवार अगल बगल में उगए तो जो खाद आप मन डाला थो खाद हवाँ मन पहुंच बे नहीं करें तो अगर बड़े छेतर में फल उद्यान किसान भाहिमन लगा थे तो टपक सिचाई तो लगाना ही चीए एकर से का है मजदूर की भी जरूरत नहीं पराबर पड़ते और पानी के भगवती जी 40% पानी के बचत किसान भाहिमन कर सकते खातू भी दे थनों में बिलकुल खातू के मात्रप ही वह में बज्जत है तो ये तरीके से किसान भाहिमन लगा टपक सिचाई से फल उद्यान और साथ में प्लास्टिक खेती के 36 गड़ में का संभावना है करिशन की समने लगाना चाहिए और कपकब लगाना चाहिए देखवाल केसी करना चाहिए कर बारे में बहुत अच्छा जानकारी दिस निश्चित ही ये जानकारी आपमने निबर उपयोगी होई है अवाईया कारेकरम है फेर एक नया व प्राइपूर 36 गड़ पिन नंबर है 492 007 अवाईया कारेकरम है फेर एक नया विशा लेके आपो तब तक बर्विधा राम राम कर दो